सो गाइज हम लोग सीख रहे हैं english through stories और आज की जो स्टोरी है वो है Jack and the Beanstalk. तो काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, थोड़ी सी बड़ी स्टोरी होगी, लेकिन हम इस स्टोरी को कंप्लीट पढ़ेंगे so that we can improve our English. तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम को वेस्ट किए। और उससे पहले अगर आप में से कोई भी इंग्लिश सीखना चाहता है step by step with more than 550 step by step videos, then आप मेरे ऐप को डाउनलोड कर लें। ऐप का नाम है बिकम English Champion. बाकी डिटेल आपके सामने डिस्प्ले हो रही है, तो आप इसको डाउनलोड करके मेरे वन ईयर कोर्स को ज्वाइन जरूर करें if you are interested in learning English. तो चलिए अब शुरू करते हैं इस स्टोरी को। तो स्टोरी यहाँ से स्टार्ट होगी, आपको ध्यान से इसको सुनते जाना है। मैं आपको एक एक वर्ड की हिंदी बता रहा हूँ सो that आपकी वोकैब पावर, आपकी रीडिंग स्किल्स इंप्रूव हो सके। तो story goes like this. Long ago, बहुत समय पहले, देयर लिव्ड अ बॉय, एक लड़का रहता था, नेम्ड, जिसका नाम था Jack, with his poor mother, अपनी गरीब माँ के साथ, इन अ स्मॉल हट, एक छोटी सी झोपड़ी में। तो बहुत समय पहले एक लड़का रहता था जिसका नाम Jack था, अपनी गरीब माँ के साथ एक छोटी सी हट में। हट मतलब होती है झोपड़ी। The mother had no source of income, माँ के पास पैसा कमाने का कोई भी साधन नहीं था। सोर्स ऑफ इनकम होता है पैसा कमाने का साधन, तो उसकी मदर के पास कोई भी साधन नहीं था। तो यहाँ पे हैड का यूज़ हुआ है, हैड के बाद एक नाउन। तो ये पजेशन का चैप्टर कहलाता है जो हम कवर कर चुके हैं पार्ट वन में। और ये जो देयर लिव्ड है, ये देयर का चैप्टर है जो मैंने देयर का आपको फोर्थ केस बताया था, उसमें बताया था कि जब हमें बताना कि रहता था तो हम देयर लिव्ड का यूज़ करते हैं। तो आगे लिखा है हैंस, इसीलिए they were leading a miserable life, इसीलिए वो एक दुखमय या फिर बड़ा ही मिजरेबल, मिजरेबल होता है जो बड़ा ही दुखदाई होता है, उसको बोलते हैं मिजरेबल। तो वो बहुत ही दुख वाला जीवन व्यतीत कर रहे थे, बिता रहे थे। तो जब भी हमें ये बताना है कि कोई व्यक्ति कैसी लाइफ बिता रहा है तो हम यूज़ करते हैं लीड अ लाइफ। कैसी life? Lead a miserable life, बड़ा ही दुख वाला जीवन। लीड अ लग्जूरियस लाइफ, काफ़ी luxurious life. Live a lavish life, तो मतलब आ, कैसा भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो लीड लगा सकते हैं, लीव लगा सकते हैं। तो ये है पास्ट कंटिन्यूस। और यहाँ पे हैंस का मतलब है इसीलिए। मैंने आपको इसीलिए के चार पांच वर्ड बता रखे हैं पार्ट थ्री में, वर्कबुक पार्ट थ्री के अंदर। आ, आगे लिखा है दे हैड अ काउ, उनके पास एक गाय थी, विच जिसे हिज मदर लव्ड, उसकी माँ प्रेम करती थी, वेरी मच, बहुत ज़्यादा। अब यहाँ पे विच यूज़ हुआ है रिलेटिव प्रोनाउन का। तो ये आप चाहें तो यहाँ पे विच की जगह दैट भी यूज़ कर सकते थे, लेकिन हम यहाँ पे चाहें तो विच भी यूज़ कर सकते हैं, रिलेटिव प्रोनाउन। आगे लिखा है वन डे, एक दिन, She told Jack, उसने Jack से कहा, नाउ अब, इट इज़ वेरी डिफ़िकल्ट, बहुत मुश्किल है, टू सर्वाइव, संघर्ष कर पाना, जीवित रह पाना। तो सर्वाइव एक वर्ब है जिसका मतलब होता है जीवित रहना। तो अब बहुत मुश्किल है जीवित रहना, एज क्योंकि we don't have a single grain, हमारे पास एक छोटा सा अनाज भी नहीं है, इन द हाउस, घर में। तो यहाँ पे एज का मतलब है क्योंकि, और एज कब यूज़ करते हैं क्योंकि की सेंस के लिए, जब आपको रीज़न ऑलरेडी नोन हो, रीज़न ऑलरेडी पता हो, तो आप बिकॉज की जगह यूज़ करते हैं एज का। तो उसने क्या बोला कि बहुत मुश्किल है सर्वाइव करना क्योंकि हमारे पास एक सिंगल ग्रेन भी नहीं है अपने घर में। ग्रेन मतलब होता है अनाज। आगे लिखा है go and sell the cow, जाओ और जाकर गाय को बेच दो, एंड विद दैट मनी, और उस मनी के साथ we shall meet our expenses, हम अपने खर्चे चला लेंगे। तो मीट, ये जो एक्सपेंसेस है इसका मतलब होता है खर्चे, एक्सपेंसेस खर्चे, और मीट आवर एक्सपेंसेस मतलब अपने खर्चे चला लेना। तो उसने बोला जाओ और जाकर गाय को बेच दो और उस मनी से हम अपने खर्चे चला लेंगे। हैविंग सेड सो, ऐसा कहने के बाद, अब ये हैविंग का चैप्टर आ रहा है, हैविंग प्लस थर्ड फॉर्म के बाद, हैविंग सेड सो ऐसा कहने के बाद, सो मतलब यहाँ पे ऐसा, शी बिगेन टू क्राई, वो रोने लगी, इन पेन, दर्द में। Jack agreed to do so, और Jack सहमत हो गया ऐसा करने के लिए। अग्री मतलब सहमत होना, तो Jack सहम-, Jack सहमत हो गया टू डू करने के लिए, सो ऐसा। नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह, ही left for the market, वो मार्केट के लिए निकला, अलॉन्ग विद द काउ, गाय के साथ। On his way to the market मतलब रास्ते में मार्केट के, ही मेट अ मैन, वो एक आदमी से मिला, हु आस्क्ड हिम, जिसने उससे पूछा, वो एक आदमी से मिला, कौन आदमी, हु आस्क्ड हिम, जिसने उससे पूछा, हु रिलेटिव प्रोनाउन का यूज़ है। Do you want to sell this cow, क्या तुम ये गाय बेचना चाहते हो। Jack रिप्लाइड, Jack ने जवाब दिया, यस आई डू, हाँ मैं बेचना चाहता हूँ। How much will you pay, तुम कितना पे करोगे। द मैन सेड, आदमी ने कहा, I will give you five magical, मैं तुम्हें दूंगा पांच जादुई। तो ये वो गाय थी और ये वो आदमी है जिस, जिस जो रास्ते में मिला, आ, Jack को। तो ये फाइव मैजिकल, आ, सीड्स हैं। तो उसने क्या बोला, सीड्स ऑफ बीन्स, ये जो बीन्स होती हैं, आ, बीन्स के जो सीड है, बीज हैं, तो उसने क्या बोला, आ, I will give you five magical सीड्स ऑफ बीन्स, तो ये पांच जादुई, अ, बीन्स के जो सीड्स हैं वो मैं तुम्हें दूंगा। बीन्स हम फली को बोलते हैं। और उसके बाद है विच, जो, which will make you rich, जो तुम्हें अमीर बना देगी। उसके बाद Jack हैप्पीली, Jack ने खुशी से गेव द काउ, गाय दे दी, in the exchange of the seeds, seeds के बदले में, बीज के बदले में। अब यहाँ पे आप याद रख सकते हैं, जैसे ये बहुत अच्छा फ्रेज है इन द एक्सचेंज ऑफ, तो ये मैंने कराया भी आपको, अ, फिक्स्ड, अ, प्रेपोजिशनल फ्रेजेस के लेसन में। बहुत सारी प्रेपोजिशनल फ्रेज मैंने आपको कराई हैं, तो वो आप सारी ज़रूर पढ़ लीजिएगा। तो आगे लिखा है, तो अब क्या हुआ, Jack ने खुशी से हैप्पीली वो गायें दे दी उन बीजों के बदले। देन फिर ही रिटर्न्ड होम, वो घर वापस आ गया। एंड शोड हिज मदर, अपनी माँ को दिखाया, the five seeds of beans, उन पांच बीन्स के सीड्स को, बीजों को। एंड और सेड, कहा, on my way to the market, कह रहे कि रास्ते में, मार्केट में जब मैं था तो मार्केट के रास्ते में, आई मेट अ मैन, मुझे एक आदमी मिला, हु बॉट, जिसने खरीद लिया, आर काउ, हमारी गाय को, for these magical seeds, in magical seeds के लिए। आगे लिखा है दीज सीड्स, ये वाले बीज, विल मेक अस रिच, ये हमें अमीर बना देंगे। Next is seeing the seeds, उन, उन बीजों को देखकर, बीजों को देखकर, हिज मदर गॉट फ्यूरियस, वो बहुत क्रोधित हो गई। फ्यूरियस मतलब होता है बहुत ज़्यादा गुस्से में हो जाना, क्रोधित हो जाना। तो गेट फ्यूरियस, और ये पूरी की पूरी वर्ब है गेट फ्यूरियस। तो उसकी माँ बहुत गुस्सा हो गई, एंड थ्रू, और फेंक दिए, देम, उनको फेंक दिया बीजों को, आउट, बाहर, थ्रू द विंडो, विंडो से बाहर, इन एंगर, गुस्से में। तो उसकी माँ गुस्सा हो गई और उन बीजों को खिड़की से बाहर फेंक दिया गुस्से में। दैट नाइट, उस रात, दे स्लेप्ट हंगरी, वे भूखे सोए। नेक्स्ट डे, अगले दिन, व्हेन Jack गॉट अप, जब Jack उठा, अर्ली, जल्दी, इन द मॉर्निंग, तो अगली सुबह जब Jack सुबह जल्दी उठा, ही वॉज सरप्राइज्ड, वो आश्चर्यचकित था, टू सी, देख कर, दैट की द मैजिकल बीन्स, जो मैजिक जादुई बीन्स थी, हैड ग्रोन, वो उग गई थी, इनटू अ लॉन्ग क्रीपर, एक लंबी बेल में, ओवरनाइट, रातों रात। क्रीपर किसको बोलते हैं? दो तरह की बेल होती है जो मैंने आई थिंक सिक्स क्लास में पढ़ा था, दूसरी का मुझे याद नहीं है। दो तरह से बेल आई थिंक आगे बढ़ती हैं। एक होता है जो किसी के ऊपर ऊपर चढ़ जाती है किसी चीज़ के सहारे, तो उनको क्रीपर बोलते हैं, रेंग रेंग कर ऊपर की तरफ चढ़ जाती है। तो दूसरी का मुझे नाम याद नहीं, बट आप सिंपल याद रखो, एक बेल जो रेंग रेंग कर ऊपर चढ़ जाए तो उसको क्रीपर बोलते हैं। तो क्या हुआ कि वो सरप्राइज था अगली सुबह कि वो जो मैजिकल बीन्स थे वो उग गए थे किसमें, इनटू अ लॉन्ग क्रीपर, एक लंबी बेल में, और रातों रात ओवरनाइट। जैसे कि आप देख सकते हो ये खिड़की से देख रहा है, दिस इज क्रीपर, ठीक है। तो आगे क्या हुआ, the creeper was so long, वो क्रीपर इतनी लंबी थी दैट की इट्स टॉप, इसका जो टॉप था, एंड इट्स टॉप एंड, इसका जो ऊपर वाला एंड था, वॉज नॉट विजिबल, वो दिख नहीं रहा था। Jack came out of the house, Jack घर से बाहर आया एंड स्टार्टेड, और शुरू कर दिया क्लाइंबिंग द क्रीपर, क्रीपर पर चढ़ना। अब क्लाइंब के साथ आप ऑन का यूज़ नहीं करेंगे, ऑन गलत होता है, क्लाइंब का मतलब ही होता है चढ़ना, तो आप यहाँ पे लगा दे तो ज़्यादा बेटर है, climbing up the creeper, because climb up चढ़ना, क्लाइंब डाउन नीचे उतरना। तो उसने क्रीपर पे चढ़ना शुरू कर दिया। The branches were strong, the branches were strong enough, मतलब जो ब्रांचेस थी, मतलब शाखाएं थी इस बेल की, वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी टू होल्ड Jack, Jack को होल्ड करने के लिए, उसको पकड़ने के लिए। सून, जल्द, ही रीच्ड द टॉप, वो टॉप पे पहुंचा। देयर, वहाँ, ही, अब ये ऊपर चढ़ रहा है क्रीपर पर, तो there he saw a road, उसने एक सड़क देखी, लीडिंग जो जारी थी, लीड मतलब होता है किसी की तरफ लेकर जाना, तो ही सो अ रोड, उसने रोड देखी, लीडिंग जो जारी थी, टू अ मिस्टीरियस पैलेस, एक रहस्यमय महल में। पैलेस का मतलब होता है महल और मिस्टीरियस मतलब होता है रहस्यमय। तो अब क्या हुआ, when he went to the palace gate, जब वो महल के गेट के पास गया, एंड कॉल्ड आउट, और पुकारा, फॉर समवन, किसी को, अ ह्यूज वुमेन, एक बड़ी औरत, ओपन द गेट, एक बड़ी औरत ने दरवाजे को खोला। She said to Jack, उसने Jack से कहा, कम इन, अंदर आओ, बट लेकिन बिवेयर ऑफ माय हस्बैंड, मेरे हस्बैंड से सावधान रहो। अब ये बिवेयर ऑफ डॉग्स आपने कई जगह लिखा हुआ देखा होगा, मतलब कुत्तों से सावधान, ऐसे बिवेयर ऑफ माय हस्बैंड, मेरे पति से सावधान। तो बोला कि अंदर आओ लेकिन मेरे पति से सावधान रहना। ही इज़ अ जाइंट, वो एक दानव है, दानव इन द सेंस कि बहुत विशाल है, बहुत बड़ा है, जाइंट बोलते हैं विशाल को, तो वो बहुत बड़ा है। एंड ईट्स ह्यूमन, और वो इंसानों को खाता है।
ह्यूमन बींग्स, ह्यूमन बींग्स को खाता है। हियरिंग दिस, यह सुनकर Jack began to tremble with fear, Jack डर से कांपने लगा। अब आपको याद है तो मैंने आपको जितना कुछ इंग्लिश कोर्स में कराया है हर चीज़ यहाँ पे यूज़ हो रही है। अब देखिए ट्रेम्बल विद फियर इज डर, डर से कांपना। एक मैंने कराया था ठंड से कांपना, उसका मतलब था शिवर विद कोल्ड। और ये वाली फॉर्मेशन, हैविंग की फॉर्मेशन, मतलब कोई ऐसी फॉर्मेशन नहीं है जो मैंने आपको ना कराई हो विद एग्जाम्पल्स। और एग्जाम्पल्स भी इतने दिए हैं कि आ, सुन सुनकर आपको अपने आप याद हो जाएंगी वो फॉर्मेशंस। तो अब क्या हुआ, यह सुनकर Jack डर से कांपने लगा। बट लेकिन the lady told him to stay relaxed, उस लेडी ने उसको रिलैक्स रहने के लिए कहा, एज क्योंकि her husband was not at home, क्योंकि उसका घर, उसका पति घर पर नहीं था। अब एज क्यों लगा, क्योंकि रीज़न ऑलरेडी पता है। She took Jack to the kitchen, वो Jack को किचन में ले गई, एंड गेव हिम, और उसको दिया, गुड अच्छा, फूड टू ईट, तो उसको खाने के लिए अच्छा फूड दिया। अब क्या हुआ, Jack was very hungry, Jack बहुत भूखा था, सो इसीलिए he ate to his heart's content, तो कह रहे हैं कि to his heart's content, sorry content. अब यहाँ पे दो वर्ड हैं, इनको भी याद रख ले पहले तो आप। कंटेंट होता है, कंटेंट होता है। कंटेंट मतलब होता है सामग्री, जैसे आप बोलते हैं कि आपके कोर्स में कौन कंटेंट क्या है, तो मैं बोलूँगा कि उसमें वीडियोस हैं, पीडीएफ फाइल्स हैं, तो वो क्या है, कंटेंट है। और कंटेंट मतलब संतुष्ट। तो यहाँ पे एक वर्ब है eat to one's heart content, इसका मतलब होता है दिल खोल के खाना, यानी कि जब तक दिल संतुष्ट ना हो जाए इतना खाना। तो लिखा है कि Jack बहुत भूखा था, सो इसीलिए उसने जी भर के खाया, संतुष्टि तक खाया। सडनली अचानक से द रूम स्टार्टेड शेकिंग, और रूम जो है वो आ, हिलने लगा, शेक करने लगा। The lady told Jack, lady ने Jack से कहा दैट की हर हस्बैंड हैड अराइव्ड, कि उसका पति आ गया है। अब यहाँ पे देखिए ये इनडायरेक्ट नरेशन का यूज़ हुआ है। अगर हम इसको डायरेक्ट नरेशन में यूज़ करें तो ऐसा होगा, the lady said to Jack my husband has come, right. ये होगी डायरेक्ट में। जब इसको इनडायरेक्ट में बनाया तो हैज़ कन्वर्ट हो गया हैड में और my husband कन्वर्ट हो गया हर हस्बैंड में। तो दिस इज़ इनडायरेक्ट नरेशन। तो नरेशन पे मैंने चार वीडियोस आपको दे रखी हैं थर्टी थर्टी मिनट्स की, फुल डिटेल में, यहाँ तक कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी जो नरेशन आती है वो सारा भी डिटेल में दे रखा है, उससे बाहर कुछ भी नहीं होगा।
तो आगे लिखा है, तो उसका हस्बैंड आ गया, उसने Jack को ये कहा, सो इसीलिए Jack इमीडिएटली, तो Jack ने, Jack तुरंत रश्ड टू द एलमीरा, वो एलमीरा की तरफ भागा। रश मतलब होता है बड़ा तेज़ी से भागते हुए जाना, तो वो तेज़ी से अलमारी के पास गया एंड हिड, और छुपा लिया हिमसेल्फ, खुद को, बिहाइंड इट, उसके पीछे। हाइड की सेकंड फॉर्म होती है हिड, हिमसेल्फ मतलब खुद को, उसने खुद को छुपा लिया उस अलमारी के पीछे। इसके बाद as, as the giant entered the house, अब यहाँ पे एज का मतलब है जैसे ही, तो एज के मैंने आपको एट यूजेस बता रखे हैं, वीडियो नंबर आई थिंक 199 और 200 होगी, तो यूट्यूब पे शायद नहीं है, वो मेरे कोर्स के अंदर है, तो आप ज़रूर देख लीजिएगा। As the giant entered the house, जैसे ही वो जाइंट, वो दानव, वो विशाल आदमी, उसने घर में प्रवेश किया, ही सेड, उसने कहा, I can smell a human hair, मुझे किसी आदमी की स्मेल आ रही है। अब मैं यहाँ पे कह रहा हूँ आ रही है, प्रेजेंट कंटिन्यूस, लेकिन स्मेल जो है ये हमेशा कैन में ट्रांसलेट होता है। I am smelling use नहीं करेंगे, वो गलत होगा। I can smell मतलब मुझे बू आ रही है किसी इंसान की यहाँ पे। इफ़ आई फाइंड हिम, अगर वो मुझे मिल गया, आई I will eat him, मैं उसको खा जाऊँगा। तो अब क्या हुआ, ये देखिए, ये वो, वो लेडी है और ये है Jack, तो ये वो आदमी आ गया है जाइंट, देखिए कितना विशाल है, इसको जाइंट बोलते हैं। तो उसने बोला मैं खा जाऊंगा। अब क्या हुआ, his wife, उसकी पत्नी, स्माइल्ड, उसने वो मुस्कुराई, अफेक्शनेटली, बड़े ही प्रेम से। अफेक्शन क्या होता है, प्रेम, और अफेक्शनेटली प्रेम से, तो बड़े ही दुलार के साथ, प्रेम के साथ वो मुस्कुराई एंड सेड, और कहा, I have prepared special meat for you, मैंने तुम्हारे लिए बहुत एक स्पेशल मीट बनाया है। मे बी शायद, it is smelling like a human, वो ह्यूमन की तरह उससे स्मेल आ रही है, ह्यूमन बीइंग की तरह स्मेल आ रही है। Jack could see the huge giant, Jack उस ह्यूज जाइंट को, उस विशाल दानव को देख सकता था, फ्रॉम बिहाइंड, पीछे से, किसके, द एलमीरा, तो एलमीरा के पीछे से उसको देख सकता था। अब ये जो एलमीरा है इसको एलमायरा भी पढ़ा जाता है, एलमायरा और एलमीरा भी पढ़ा जाता है, तो दोनों बोल सकते हो। तो Jack देख सकता था उस विशाल जाइंट दानव को पीछे से। आफ्टर द मील, मील के बाद, ही आस्क्ड हिज वाइफ, उसने अपनी पत्नी को कहा, to bring his dear hen, उसकी प्रिय मुर्गी को लाने के लिए। तो आस्क मतलब यहाँ पे किसी को कुछ करने के लिए कहना, तो उसने अपनी वाइफ को कहा कि वो उसकी प्यारी मुर्गी को लेकर आए, डियर हैन को लेकर आए।
When she brought हर, जब वो उसको लेके आई, ही ऑर्डर्ड द हैन, उसने मुर्गी को आदेश दिया टू ले गोल्डन एग्स, सोने के अंडे देने के लिए कहा। She laid the golden eggs, उसने सोने के अंडे दिए, विच जिसे, जिन्हें the giant put in his pocket, जिन्हें उसने, उस जाइंट ने, उस दानव ने अपनी पॉकेट में रख लिया, एंड स्लेप्ट, और सो गया। देन फिर Jack केम आउट, Jack बाहर आया, and caught hold of the hen, और उस मुर्गी को पकड़ लिया। तो कैच होल्ड ऑफ होता है किसी को पकड़ लेना। तो Jack बाहर आया and caught hold of the hen, और उस मुर्गी को पकड़ लिया। ही रश्ड आउट, वो दौड़ते हुए बाहर गया, विद द हैन, मुर्गी के साथ, and went straight down to his hut, और सीधा नीचे की तरफ उतर गया अपनी कहाँ पे, हट की तरफ। तो वेंट स्ट्रेट मतलब सीधा चला गया, डाउन मतलब नीचे, क्योंकि वो क्रीपर से ऊपर चढ़ा था। कहाँ पे गया, टू हिज हट, अपनी झोपड़ी पे, बाय द क्रीपर, उस बेल के सहारे। क्रीपर इन इन शॉर्ट बोलेंगे बेल को। आगे क्या हुआ, अब ये देखिए, ये आ, लेके भाग रहा है इसको, हैन को, और क्रीपर से नीचे उतर गया। सीइंग Jack बैक, मतलब वापस Jack को देख कर, एंड ऑल राइट, और सही सलामत, हिज मदर वॉज हैप्पी, उसकी माँ खुश थी। तो Jack को वापस और सही सलामत देख कर उसकी माँ खुश थी। He showed her the hen, उसने अपनी माँ को मुर्गी दिखाई, एंड सेड, और कहा, this hen lays golden eggs, ये मुर्गी गोल्डन एग्स देती है। ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है। एज हिज मदर, क्योंकि उसकी माँ कुड नॉट बिलीव इट, वो उस पर विश्वास नहीं कर सकी। Jack asked the hen, Jack ने मुर्गी को कहा टू ले गोल्डन एग्स, सोने के अंडे देने के लिए। तो क्योंकि उसकी माँ विश्वास नहीं कर सकी तो Jack ने उस हैन को गोल्डन एग्स देने के लिए कहा। So did the so did so did the hen, और मुर्गी ने दिए। नाउ अब, अब यहाँ पे देख लीजिए ये हैन है और ये है गोल्डन एग्स नीचे। नाउ अब the hen used to lay golden eggs, तो अब मुर्गी अंडे दिया करती थी। यूज्ड टू का चैप्टर हमारा, तो वो सोने के अंडे दिया करती थी। वेन एवर, जब भी कभी, शी वॉज ऑर्डर्ड, जब भी उसको ऑर्डर दिया जाता, टू डू सो, ऐसा करने के लिए। तो शी वॉज ऑर्डर्ड जो है ये है पैसिव वॉइस का ट्रांसलेशन है, पास्ट इंडेफिनिट। तो जब भी मुर्गी को ऑर्डर दिया जाता अंडे देने के लिए तो वो अंडे दिया करती थी। दस इसीलिए, अब दस जो है हैंस, देयरफॉर, हैंसफर्थ, ये सारे मैंने आपको कराए हैं अच्छे से डिटेल में, तो आप कोर्स में सीख सकते हैं सब कुछ। तो thus both Jack and his mother, और इसीलिए जो दोनों थे Jack और उसकी mother, began to live happily, वो खुशी से रहने लगे।
आफ्टर सम टाइम, कुछ समय बाद, Jack क्लाइम्ड अप, वो ऊपर चढ़ा, द क्रीपर, उस बेल के, अगेन फिर से, and reached the giant's palace, उस दानव के महल में पहुंचा। अब याद रखिएगा रीच के साथ एट नहीं लगता है, रीच डायरेक्ट प्लेस। और इसमें आप स्टोरी में नोट कर रहे होंगे सबसे ज़्यादा यूज़ हो रहा है, आ, मतलब एक तरह से देखा जाए तो पास्ट इंडेफिनेट, प्रेजेंट इंडेफिनेट और पैसिव वॉइस का यूज़, नरेशन का यूज़, कॉम्बिनेशन का तो बहुत ज़्यादा यूज़ है, रिलेटिव प्रोनाउन का यूज़, और ये सारे इसमें यूज़ हो रहे हैं, तो आप अच्छे से सीख लें इनको। तो आगे क्या है, व्हेन जब he knocked at the door, जब उसने दरवाज़ा खटखटाया, द सेम लेडी, वही औरत, ओपन द डोर, उसी औरत ने दरवाज़ा खोला। She could not recognise Jack, वो, अ, Jack को नहीं पहचान सकी। अब ये कुड का यूज़ भी बहुत आ रहा है, जो मैंने आपको बताया था केस वन और केस टू में। केस वन में बताया था पास्ट एबिलिटी और एक बताया था पास्ट एबिलिटी जिनके सेंटेंस ख़त्म होते हैं, अ, सका सकी सके पर, तो वही यूज़ बार बार आ रहे हैं, तो आप अच्छे से पढ़ लें सारे लेसन्स को। तो she could not recognise Jack, वो Jack को नहीं पहचान सकी, एज क्योंकि he was in good clothes, वो अच्छे कपड़ों में था। शी अगेन टुक Jack, वो फिर से ले गई Jack को टू द किचन, किचन में, एंड ऑल्सो वार्नड हिम, और उसको चेतावनी भी दी, ऑफ हर हस्बैंड, अपने पति की। दिस टाइम, इस बार, द जाइंट सडनली अपीयर्ड, इस बार वो जो दानव था, वो दैत्य या जो भी विशाल, अ, इंसान वो जो भी था, वो अचानक से प्रकट हुआ। अपीयर मतलब प्रकट होना, आ जाना। Jack started trembling with fear, तो Jack, अ, ने कांपना, अ, Jack डर से कांपने लगा। द वाइफ सेड, वाइफ ने कहा, go and hide in the basket, जाओ और जाकर बास्केट में छुप, छुप जाओ। Jack immediately hid in the basket, तो Jack तुरंत छुप गया बास्केट में। द जाइंट सेड, उस दानव ने कहा, टुडे आज, अगेन टुडे अगेन आज फिर, I can smell the same human flesh, मुझे, अ, उसी इंसान की फ्लैश की, अ, स्मेल आ रही है। बट लेकिन द वाइफ सेड, वाइफ ने कहा, अब इस वाइफ ने क्या कहा, I have made a special tasty soup for you, मैंने आपके लिए एक टेस्टी सूप बनाया है, दैट स्मेल्स लाइक दैट, जिसकी स्मेल उसकी तरह आती है। अब यहाँ पे भी दैट रिलेटिव प्रोनाउन का यूज़ है। देन फिर she served the hot soup, उसने गरम सूप परोसा। सर्व मतलब होता है परोसना। शी सर्व्ड, उसने परोसा, hot soup to the giant, उस दानव को। As you can see in the picture. अब मैंने एक सेंटेंस बोला एज यू कैन सी। अब एज क्यों लगाया, मैं कह रहा हूँ जैसा कि आप देख सकते हैं, क्योंकि मुझे ऑलरेडी पता है रीज़न। तो एज जैसा कि, अ, जैसा कि सेंस के लिए यहाँ पे यूज़ हुआ है।
आफ्टर हैविंग द सूप, उस सूप को, अ, पीने के बाद the giant asked his wife, उसने अपनी वाइफ से कहा टू ब्रिंग हिज हार्प, उसका हार्प लाने को। हार्प क्या होता है? एक इंस्ट्रूमेंट होता है। किस तरह का instrument? As you can see in the picture, इसको हार्प बोला जाता है, इसको बजाया जाता है। तो उसने अपनी वाइफ को हार्प लाने के लिए कहा। और, और हार्प का एक और मतलब भी होता है, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, आ, हार्प नहीं कार्प होता है। हार्प एक बड़बड़ाना भी होता है, आ, कार्प होता है। कार्प मतलब किसी की आलोचना करना। तो आगे लिखा है व्हेन, जब शी ब्रॉट द हार्प, जब वो, आ, हार्प लेकर आई, the giant ordered it, giant ने उसको ऑर्डर दिया to sing a sweet melody, एक मधुर मेलोडी का, कि वो मधुरता से कुछ बजाए, तो उसको ऑर्डर दिया। The harp started singing at once, तो हार्प ने तुरंत, एट वंस मतलब होता है तुरंत, आ, गाना शुरू कर दिया। Jack विश्ड, Jack की इच्छा हुई टू ऑन द हार्प, वो हार्प लेने की। When the giant was asleep, जब जाइंट सोया हुआ था, अस्लीप मतलब सोया हुआ, तो जब जाइंट सोया हुआ था, Jack picked up the harp, उसने, अ, हार्प को उठा लिया। पिकअप क्यों यूज़ हुआ है? बिकॉज हल्की चीज़ है, भारी चीज़ उठाना लिफ्ट, हल्की चीज़ उठाना पिकअप। तो Jack ने उस हार्प को उठा लिया एंड रश्ड आउट, और तेज़ी से बाहर चला गया। As the harp cried for help, जैसे ही, अब एज का मतलब यहाँ जैसे ही, जैसे ही वो जो हार्प था उसने वो मदद के लिए चीखा। अब यहाँ पे रोना नहीं है, क्राई का मतलब चीखना भी होता है, तो क्राई फॉर हेल्प मतलब, अ, मदद के लिए चीखना। जैसे ही हार्प मदद के लिए उसने चीखा, the giant woke up, giant उठ गया। ही रैन आफ्टर Jack, वो Jack के पीछे भागा, शाउटिंग इन एंगर, अ, गुस्से में चीखते हुए, चिल्लाते हुए। Stop, I will kill you, रुक जाओ, मैं तुम्हें, अ, तुम्हें मार दूंगा। You must have stolen my hen too, you must have stolen my hen too, यानी कि तुमने, अ, मेरी मुर्गी भी चुराई होगी। अब ये कौन सा लेसन है जो, अ, इक्कीस, अ, बीस lesson number twenty, I think so, uh, lesson number nineteen या ट्वेंटी वर्कबुक पार्ट वन में मैंने आपको कराया था होगा, होगी, होंगे, जिसमें यूज़ किया था must have, may have, might have, तो वही ये यूज़ है। तो यू मस्ट हैव स्टोलन, तुमने चुराया होगा, यानी कि ज़रूर चुराया होगा, माई हैंड टू, मेरी मुर्गियाँ भी।
The giant reached the creeper of the bean, जो बीन की बेल थी, बीन की क्रीपर, उसके पास वो जाइंट पहुंचा। फॉलोइंग पीछा करते हुए, फॉलोइंग Jack, Jack का पीछा करते हुए। अब यहाँ पे इमेज देख लीजिए आप, ये इसका पीछा कर रहा है, फॉलो कर रहा है, तो ये क्रीपर के पास पहुंचा। और अभी आगे पढ़ते हैं। Jack was descending fast, Jack बड़ा तेज़ी से डिसेंड कर रहा था। अब जैसे कि आपने देखा होगा जो एरोप्लेन होता है वो सबसे पहले रनवे पे रन करता है, फिर एसेंड होती है, फिर क्रूज होती है, फिर डिसेंड होता है, फिर लॉइटर होता है और फिर लैंड करता है। बिकॉज मैंने एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग की है और उसमें हम लोग ये चीज़ें पढ़ते थे कि कैसे पहले एरोप्लेन रनवे पे दौड़ता है, फिर एसेंड करता है, एसेंड मतलब ऊपर चढ़ना, फिर क्रूज होता है यानी कि एक स्टेबल फ्लाइट, कांस्टेंट मतलब सीधा सीधा चलता है, और फिर नीचे उतरता है, डिसेंट बोलते हैं, और ऐसे घूमता है तो उसको लॉइटर बोलते हैं, और उसके बाद फिर वो लैंड करता है। तो डिसेंड मतलब नीचे उतरना। तो Jack वो डिसेंडिंग फास्ट, वो तेज़ी से नीचे उतर रहा था, फॉलोड बाय द जाइंट, और उसका पीछा किया जा रहा था जाइंट के द्वारा। सडनली अचानक से द स्टेम स्टार्टेड क्रैकिंग, और जो स्टेम था, स्टेम क्या होता है, तना। जैसे आप ये बेल देख रहे हैं, इसका जो ये है मोटे वाला पार्ट, इसको तना बोलते हैं। तो वो जो स्टेम था स्टार्टेड क्रैकिंग, वो क्रैक होने लगा due to giant's heavy weight, giant के हैवी वेट की वजह से। सो, इसीलिए as soon as Jack reached the ground, जैसे ही Jack ग्राउंड पे पहुंचा। अब यहाँ पे एज सुन एज का यूज़, इसका मतलब क्या हुआ, जैसे ही, जैसे ही Jack ग्राउंड पे पहुंचा, ही कट द स्टेम, उसने उसको स्टेम को काट दिया विद हिज एक्स, अपनी कुल्हाड़ी के साथ। एक्स बोलते हैं कुल्हाड़ी को। द स्टेम फेल डाउन, वो जो तना था स्टेम वो नीचे गिर गया, ऑन टू द ग्राउंड, ज़मीन पर, अलोंग विद द जाइंट, उस दानव के साथ में। ही गॉट बरीड, वो दफन हो गया। अब बरी मतलब होता है दफन करना, बी यू आर वाई, और गेट बरीड होता है दफन हो जाना, जो अपने आप हो जाए। तो एक छोटा सा डिफरेंस है, आपको पता होना चाहिए। लेट मी टेल यू, जैसे हम बोलते हैं ही बरीज, इसका मतलब हो जाएगा वो दफन करता है। ही वॉज बरीड, उसको दफन कर दिया गया, दिस इज पैसिव वॉइस। और वो दफन हो गया, खुद हो गया, ही गॉट बरीड। अब जो चीज़ सेल्फ हो जाए तो हम गेट का यूज़ करते हैं। दो तीनों में फ़र्क देख लीजिए, active voice, passive voice, active voice. He buries वो दफन करता है, ही वॉज बरीड उसको दफन कर दिया गया, ही गॉट बरीड वो दफन हो गया, होना की सेंस। तो यहाँ पे लिखा है ही गॉट बरीड, वो दफन हो गया इनटू द ग्राउंड, ज़मीन में, एंड और वॉज नेवर सीन अगेन, और फिर कभी नहीं दिखा।
देयरफॉर इसीलिए, उस there after, sorry, there after मतलब उसके बाद, Jack and his mother, Jack और उसकी माँ लिव्ड हैप्पीली फॉर एवर, वो हमेशा, हमेशा के लिए खुशी से रहे। अब आप एक चीज़ यहाँ पे नोट करें, मैंने आपको वीडियो नंबर 322 दी थी, यूट्यूब पे भी दे रखी है। जितने भी आप लोग हैं सभी इस वीडियो को ज़रूर वॉच कर लीजिएगा। वीडियो नंबर 322 जिसमें मैंने आपको पूरा पैराग्राफ लिख के दिखाया है कि कैसे आप सेंटेंस को ज्वाइन कर करके पूरा पैराग्राफ लिख सकते हैं, तो ज़रूर देख लीजिएगा उस वीडियो को। तो 322 और 323 भी दोनों के दोनों, तो उसमें आपको सब कुछ पता चल जाएगा। तो गाइज़ ये थी हमारी आज की स्टोरी, थोड़ी बड़ी थी, इंटरेस्टिंग थी। तो बताइएगा वीडियो आपको कैसी लगी। अगर आपको इसी तरह की और वीडियोस चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे इम्पॉर्टेंट बेल आइकन प्रेस कर दें, नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि आपको मेरी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम पर मिलती रहे। और जो भी इंग्लिश सीखना चाहते हैं स्टेप बाय स्टेप, वो पहले मेरे कोर्स से ज़रूर सीखें। वन ईयर का कोर्स है, वन ईयर का ये मतलब नहीं है कि एक साल में ही आपको सीखना है। आ, मेरी तरफ से एक साल मिलेगा जिसमें आप चाहे तो दो दिन में ख़त्म करो, दो महीने में ख़त्म करो, छः महीने में ख़त्म करो, वो आपके स्पीड के ऊपर है। तो वो सारी वीडियोस देखने के बाद, सीखने के बाद जब आप स्टोरीज़ को रीड करेंगे तो आपको मज़ा भी आएगा और समझ भी आएंगी स्टोरीज़। सीधा स्टोरीज़ पढ़ेंगे तो इम्प्रूवमेंट नहीं आएगी वो वाली। अगर इंग्लिश सीख के पढ़ेंगे तो गारंटी है बहुत स्पीडी आप स्पीडी लर्न करेंगे किसी भी चीज़ को। तो ये थी हमारी स्टोरी, पसंद आई हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इसके बाद मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Thank you.